कि अलो स्टूडेंट्स गुड मॉनिंग आया मुकेश कुमार डाय होप यह ओल और हेल्दी वेल्दी और फाइन तो प्यारी विजारतियों जो हमने अगिफ्ट ओफ चैपल्स शुरू किया हुआ था लेसन उसके हम पेज नॉम्बर 21 पर पहुंच चुके थे तो जहां हमने फ तो प्यारी विजारतियों जैसा कि हमने यह जो पैरा था इसको फिनिश किया तो लास्ट में थोड़ा सा पड़ लेते हैं जिससे की लास्ट की जो लाइन है और वह नया जो आने वाला काम हो वह हमारा थोड़ा एटाइच हो जाए तो जो लड़का है रभी वह बहुत ही ब बहुत ही बढ़ा जड़ा के बाते करे जा रहे हैं कि महाबलीपुरों में रिशी के आगे पुरवजों से पुरवज आगे है वह ठीक है तो वह सब उसके देखते कि खुश भी हो रहे हैं रवी फ्लारिश इस्ट्विक्स एड महिंद्रन और उसके बारे मिता रहे हैं कि ए नहीं बाते बता बता कर बहुत खुश होते जा रहा था उससे आगे हम शुरू करते हैं महिंद्रन लुक्ट अप अलार्म महिंद्रन ने उपर देखा और वह अलार्म हुआ अलार्म का मतलब होता है सचेत होना सतर्क होना यह अपने क्लोज जो थे क्लोज में पंजे जो थे उसको शार्पन कर रहा था शार्प मतलब थोड़े तीखे कर रहा था उसको घिस रहा था जाए पर बट वस्देन रवी जो फूब यह वाज कृच लेकिन रवी की जो बड़ाच्टा के बाते उससे भी एक बिकार चाही दिया कुछ एक आवाज आई जिसका पीच एक साउंड है वह आभी देखें क्या होता है फ्रॉम दा विंडो एक विंडो में से आवाज है वाट आवीर्ड साउंड वियर्ड मतलब स्ट्रेंच अन्यूसल यह कैसी साउंड है इसम्रिदू वाज स्टार्टल एंप पुनाई अवाज आई है यह कितनी अंजान आवाज है और स्टार्टल का मतलब चौक जाना और जो मृद्धू है वो चौक गई है और एंप पुनाई वो भी मतलब उस आवाज से एक्टम से डर गया है पता नहीं कि उसको मतलब विजित्र से आवास हो नहीं तो थोड़ा सचेत हो ग इस दित्रीज इस एंप बूद यह नहीं आवास होने इस मृदू वह स्टर्टल तो व्यू यह विजित्र संट अप पनाई वास राइटन आउट ओ इस आफ और आउट ओ विजित्स थोगाई आप पनाई वो भी जो फोड़ा आप पनाई वो बिल्ली जो थी वो भी जित्र और उसके जो बाल थे शीरों पे खड़े हो गए मतलब थोड़ी सी सतर्क हो गई और वहां से कूद के बाउंस अब मतलब छलांग लगा करें वहां से चले गई आपने आपको वहां पर शीपानी कोशिज करती हैं तिपट ओफ्यू चिलिस ऑवर हिमसल और उसमें आपके उपर अभी कुछ एक चीलिस मतलब मिरचें जो थी वो डाल ली थी म्याओंवी होल्पी और वह वह और जिसके वज़हसे जो बिलिटर के कूद के एकदम सड में हो ग चिपने लगी तो वो क्या था तो वो जो साउंड थी वो बार-बार आ ही रही थी तो यह आवाज क्या थी मृद्धु नहीं पूछ लिया अब रवी ने उसको बताया गुरूराना या कुछ बताना बट बटाना कि जो लाली है वो वाइलन सीख रही है इस वज़े वही आवाज है और वो कभी नहीं सीख पाईगी कुछ भी उसने यह कह दिया इसका मतलब यह है कि जो उसको नएने चीजें डेलेगी सिखाता रहेगा लेकिन वो कुछ नहीं सीख पाईगी प्रभी नहीं उसके बारे में कह दिया कि इसके बारे में लाली के बारे में कि वाइल लाली जो टाइम डी रेली और जो करेगी जो लाली है वो बार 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 पत्री से उतर जाती है वो करेगी जो मास्टर उसको वो सिखाने कोशिश करता है लेकिन वो जो है लाली जो है वो बार-बार पट्रे से नीचे उतर जाते हैं मतलब वो सीखना बंद कर देती है गोइंग कंप्लिटली ओफ ट्रेक और वो ओफ ट्रेक चलने लग जाती है मतलब जब भी उसको कुछ सिखाय जाता वो उसे अपने रस्ते से भटक जाती है मतलब वो कुछ सीख नहीं पाती है तो प्यारे विजारति आज हमारा जो पार्ट वन है वो फिनिश हो चुक है और कल हम सेकंड पार्ट शुरू करेंगे और आज हम मैं इसके आपके जो कोशन असर है वो भी आपको मैं भी भेज देता हूं तो वो आपने फिर नोट बुक में लिखने हैं काफी लंबा लैसन रहने वाला है तो धहरिये से पढ़ना है और घर पे आप लोगों ने इसको मैं लेगर को लाए बुक मैं लुक अच्मावे हैं वो भी ने यच्ग करेंगे यटी करने हो बुल्स को भी आपके लाह है वाह से जो बुल्स करेंगे लोगों वह भी वे जापके लेग।